तो भावी शिक्षकों, आज ये बाल विकास एवं सीखने की प्रक्रिया का दूसरा वीडियो है। आज हम वास्तव में आपको बताएंगे कि बाल आप कमेंट के माध्यम से हमें सूचित करिएगा। धन्यवाद। तो भावी शिक्षकों, आज ये बाल विकास एवं सीखने की प्रक्रिया का दूसरा वीडियो है। आज हम वास्तव में आपको बताएंगे कि बाल विकास क्या है और इसकी परिभाषा। आइए देखते हैं। तो बाल विकास आज पढ़ाएंगे आपको कि बाल विकास का अर्थ। अब आइए देखते हैं। बाल विकास मनोविज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत, देखिए ध्यान दीजिए एक एक पॉइंट पर, विकासात्मक दृष्टि, क्या बोल रहा है, विकासात्मक दृष्टि अपनाते हुए गर्भावस्था से लेकर युवा अवस्था या प्रौढ़ावस्था तक के मानव व्यवहार अर्थात शारीरिक एवं मानसिक क्रियाओं में होने वाले क्रमिक परिवर्तन। ऐसा परिवर्तन नहीं कि पहला हो गया फिर तीसरा हो गया, यानी कि गर्भावस्था खो गया फिर क्या बाल्यावस्था और किशोरावस्था को छोड़कर प्रौढ़ा में पहुंच गया, नहीं, बल्कि क्या है, क्रमिक परिवर्तन, उसके स्वरूप, समय आदि में निहित प्रक्रिया, यानी स्वरूप, समय, किस समय में कितना विकास हुआ और किस प्रकार से विकास हो रहा है, इसमें क्या निहित प्रक्रियाओं, जो क्रियाएं हो रही हैं उनका वैज्ञानिक अध्ययन है। तो आप देखिए ध्यान दीजिए, बाल विकास क्या है? बाल विकास मनोविज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत विकासात्मक दृष्टि यानी विकास की दृष्टि को ध्यान में रखते हुए या अपनाते हुए गर्भावस्था यानी बालक क्या है, जन्म के पूर्व की अवस्था से ही बालक के विकास की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है। इसलिए कहा गया कि गर्भावस्था से लेकर युवावस्था या प्रौढ़ावस्था, यानी कुछ लोग मानते हैं, कुछ विद्वानों के अनुसार किशोरावस्था के बाद युवावस्था और उसी अवस्थाओं को कुछ वैज्ञानिकों के अनुसार प्रौढ़ावस्था बोला गया, इसलिए दोनों रख दिए हैं कि युवा युवावस्था या प्रौढ़ावस्था तक के मानव व्यवहार अर्थात शारीरिक एवं मानसिक क्रियाओं में होने वाले क्रमिक परिवर्तन और उसके स्वरूप, समय आदि में निहित प्रक्रियाओं का क्या, ऐसे नहीं कि बस जान लिया, बल्कि क्या वैज्ञानिक अध्ययन है। बाल विकास मनोविज्ञान का विकसित रूप है। आइए हम समझाते हैं, आप पॉइंट वाइज समझे, फिर मेरी तरफ से व्यवहारिक समझिए। ये कह रहा है बाल विकास है क्या, ये मनोविज्ञान की एक शाखा है। पहले वीडियो में हमने बताया था, आप समझे थे कि मनोविज्ञान में बालक के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है, लेकिन विकास में क्या है, विकास में विकासात्मक दृष्टि को ध्यान में रखते हुए अवस्थाओं के साथ साथ विकासात्मक पक्ष को भी ध्यान में रखते हुए जब बालक की क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है और उसमें क्यों परिवर्तन हो रहा है, क्यों नहीं हो रहा है, और नहीं हो रहा है तो उसके कारण क्या है, उस कारण को जानना, उसके लक्ष्य में क्यों परिवर्तन हो रहा है। मान लो बच्चा चाहता है कि हम इंजीनियर बनेंगे और वो आगे जा रहा है, विकसित हो रहा है, विकास की प्रक्रिया चल रही क्रमशः, लेकिन एक वह क्या हुआ, उसने अपना लक्ष्य बदल दिया। क्यों बदल दिया? कहीं ना कहीं कोई समस्या आ रही है, उसे जानने का प्रयास किया जाए। और किसके माध्यम से? बाल विकास के माध्यम से। बाल विकास के माध्यम से शारीरिक अवस्थाओं के साथ साथ क्या अन्य विकासात्मक प्रक्रियाओं को भी हमें ध्यान में रखना चाहिए। इसलिए इन सब प्रक्रियाओं को करने के लिए या इनका अध्ययन करने के लिए आवश्यक है कि बाल विकास जाना जाए, बाल विकास का अध्ययन किया जाए। तो आप व्यवहारिक में समझिए तो ज़्यादा अच्छा है। आप कह सकते हैं मेरे साथ ये शब्द तो आपके लिए है ही कि आप ना समझ पाए तो यहाँ जाए। बाल विकास क्या है? बाल विकास मनोविज्ञान की एक शाखा है। और कैसी शाखा है? विकासात्मक शाखा है। विकासात्मक दृष्टि को ध्यान में रखते हुए बालक की अवस्थाओं का, कौन सी अवस्था? गर्भावस्था से लेकर कहाँ तक? प्रौढ़ावस्था। कुछ वैज्ञानिकों के अनुसार इसका नाम युवावस्था और कुछ वैज्ञानिकों के नाम इसका नाम प्रौढ़ावस्था। तो गर्भावस्था से लेकर प्रौढ़ावस्था तक की प्रक्रियाओं का अध्ययन करते हुए साथ साथ क्या ध्यान में रखना है, साथ साथ अन्य सामाजिक, मानसिक, सांवेगिक विकास को ध्यान में भी रखते हुए क्या किया जाए, अध्ययन किया जाए। और किसके अंतर क्रमिक अध्ययन किया जाए और जिस शाखा के अंतर्गत अध्ययन किया जाए वो बाल विकास कहलाता है। सीधी सी बात आपने जाना कि बालक के व्यवहारों का या अवस्थाओं का जब क्रमिक अध्ययन जिस शाखा में किया जाता है उस शाखा में क्रमिक अध्ययन किया जाता है और मनोवैज्ञानिक तरीके से किया जाता है, तो उस शाखा को हम बाल विकास कहते हैं। फिर और शार्ट में करते हैं, बाल विकास क्या है? बालक की अवस्थाओं का, कौन सी अवस्था? गर्भावस्था से लेकर कहाँ तक? प्रौढ़ावस्था तक बालक की अवस्थाओं का क्रमबद्ध तरीके से, क्रमबद्ध तरीके से और वैज्ञानिक रूप से जिस शाखा में अध्ययन किया जाता है उसे हम बाल विकास कहते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। तो आपको फिर एक बार हम पॉइंट वाइज रखते हैं। बाल विकास क्या है? बाल विकास वही चीज यहाँ भी कह रहे हैं आप देखिए, बाल विकास मनोविज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत विकासात्मक दृष्टि अपनाते हुए गर्भावस्था से लेकर युवा अवस्था या प्रौढ़ावस्था, हमने बता दिया, यहाँ कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। कुछ वैज्ञानिकों के अनुसार इसका नाम युवावस्था रख दिया गया और कुछ वैज्ञानिकों के नाम सॉरी अनुसार प्रौढ़ावस्था नाम रख दिया गया। युवावस्था या प्रौढ़ावस्था तक के मानव व्यवहार अर्थात शारीरिक व्यवहार, मानव व्यवहार कहाँ से होता है? मानव का व्यवहार है, लेकिन कैसा व्यवहार? शारीरिक व्यवहार, मानसिक व्यवहार, यानी शारीरिक मानसिक क्रियाओं में होने वाले क्रमिक परिवर्तन, उसके स्वरूप, यानी कि क्या स्वरूप है, यानी परिवर्तन जो हो रहा है किस प्रकार का हो रहा है, समय किस समय में हो रहा है, आदि में निहित प्रक्रियाओं का वैज्ञानिक अध्ययन ही क्या है? बाल विकास है। और बाल विकास बाल मनोविज्ञान का विकसित रूप है। बाल मनोविज्ञान में हमने बताया ना, है तो बाल विकास मनोविज्ञान की एक शाखा, लेकिन मनोविज्ञान जो है वो संकुचित रूप में था, यानी कि बालक के व्यवहारों का अध्ययन करता था। लेकिन बाल विकास में क्या है, बाल विकास में व्यवहारिक अध्ययनों के साथ साथ उसकी अवस्थाओं का और क्रमबद्ध तरीके से अध्ययन किया जाता है, इसलिए मनोविज्ञान की एक विकसित शाखा कहा गया। अब देखिए बाल विकास में बालक की क्या क्या जाना जाता है, बालक की रुचि, व्यवहार, लक्ष्यों में होने वाले परिवर्तनों पर ध्यान दिया जाता है। यानी किसका, बालक की रुचि क्या थी, पहले बहुत खेलता था, पर अब क्या कर रहा है बालक, एकांकी एकाकी होता जा रहा है, मीन्स अब एकांत में भाग रहा है, अलग बैठ रहा है। क्यों बैठ रहा है, उसकी रुचि क्यों नहीं है खेल में, अब क्यों वो सबसे दूर जा रहा है, इसको जानने का प्रयास किया जाए। किसके माध्यम से? बाल विकास के माध्यम से। व्यवहार पहले तो बहुत अच्छा था, सबका रिस्पेक्ट करता था, अच्छे से बैठता था, बिहेव उसका अच्छा था, क्यों चेंज हो रहा है, यानी व्यवहार क्यों चेंज हो रहा है, ये कौन सिखाता है हमको? बाल विकास सिखाता है। फिर लक्ष्यों में होने वाले परिवर्तन, यानी उसका लक्ष्य जो था क्या था, डॉक्टर बनेंगे हम, इंजीनियर बनेंगे, कड़ी मेहनत करता था, लेकिन एक बैग उसके लक्ष्य ही चेंज हो गए। कहा नहीं नहीं हमसे ये सब होने वाला नहीं है, हम क्या, हम इसको नहीं कर सकते हैं। तो क्यों नहीं कर सकते हैं, आपका लक्ष्य क्यों चेंज हो रहा है, ये हमें जानने की जरूरत है। और हम कैसे जानेंगे? बाल विकास के माध्यम से जानेंगे, इसलिए बाल विकास रखा गया। तो देखिए होने वाले परिवर्तनों पे क्या किया जाए, ध्यान दिया जाता है, तथा ध्यान ही नहीं दिया जाता, ध्यान तो दिया गया पहला स्तर है, फिर दूसरे स्तर पर उसे ध्यान देने के बाद क्या किया जाए, आगे विकास के लिए अग्रसर किया जाता है। यानी जो विकास रुका है, अवरुद्ध हुआ है किसी कारणवश, उसका लक्ष्य परिवर्तन हो गया है, उसका व्यवहार चेंज हो गया है, उसकी रुचि अब किसी चीज में नहीं है, किसी में मन नहीं लगता, वही रुचि है, तो वो क्या है, उसे जानकर उसे विकास के लिए आगे बढ़ाना किसके अंतर्गत, बाल विकास के अंतर्गत ही है। बाल विकास के अंतर्गत ही हम इसका अध्ययन कर सकते हैं। बाल विकास में यह खोजने का प्रयास किया जाता है कि विकास हो रहा है, हो रहा है कि नहीं। अब देखो ये अलग-अलग है, हो रहा है कि नहीं, नहीं हो रहा है तो क्यों, तो क्या कारण है, तथा विकास कैसे हो, विकास कैसे हो सकता है? अब देखिए, विकास कैसे हो सकता है? वर्तमान में बाल विकास का अध्ययन महत्वपूर्ण हो गया है। यानी इन चीज़ को जानने के लिए कि बाल विकास में यह खोजने का प्रयास किया जाता है कि बालक हाँ, किया जाता है कि विकास हो रहा है कि नहीं, नहीं हो रहा है तो क्या कारण है तथा विकास कैसे हो सकता है। वर्तमान में बाल विकास का अध्ययन महत्वपूर्ण हो गया क्योंकि बच्चे का सार्वभौमिक एवं व्यक्तिक वैयक्तिक विकास आवश्यक है। कहा जा रहा है यहाँ पे कि बाल विकास में बालक की रुचि क्यों चेंज हो रही है, व्यवहार क्यों चेंज हो रहा है, उसका लक्ष्य क्यों परिवर्तित हो रहा है, ये सब यदि हम बाल विकास का अध्ययन नहीं किए रहेंगे तो कभी नहीं जान सकते हैं। इसलिए आवश्यक है कि हम बाल विकास का अध्ययन करें और इसके इसका अध्ययन किए हैं तभी क्या हम जान सकते हैं कि बालक का विकास हो रहा है या नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा है तो क्यों नहीं हो रहा है और कैसे किया, क्या किया जाए कि उसका विकास हो, क्योंकि बालक का क्या करना है, सार्वभौमिक विकास करना है। और क्या व्यक्ति वैयक्तिक एक व्यक्तिक क्यों होता है, शारीरिक विकास, सार्वभौमिक यानी शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, सांवेगिक सब आते हैं। इन सारे चीज़ों का यानी दोनों का विकास करना है। इसलिए हमें आवश्यक है कि बाल विकास का अध्ययन, इसलिए हमारे लिए आवश्यक है कि बाल विकास का अध्ययन किया जाए हम सब के लिए। इसीलिए आप आप क्या हो, आप भावी शिक्षक हो, आप दूसरों की कमियां खोते हो लेकिन स्वयं आप शिक्षक बनने जा रहे हो, जिस लेवल के शिक्षक बनने जा रहे हो वो उसके लिए अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि छोटे बच्चे होते हैं वहाँ पे आप यदि बाल विकास नहीं जान रहे हैं, सही सही अध्ययन नहीं किए हैं तो उनकी रुचियों को आप नहीं जान सकते हैं, उनका विकास क्यों अवरुद्ध हो रहा है ये जानने का कारण नहीं खोज सकते हैं। फिर कारण खोज लिए हैं तो कैसे सुलझाया जाए, यानी कैसे उसकी रुचि को उत्पन्न किया जाए, जो रुचि खत्म हो चुकी है वो पुनः कैसे आए, ये सब ज्ञान आपको किससे मिलता है, बाल मनो सॉरी बाल विकास से मिलता है। आइए हम चलते हैं इनकी परिभाषाओं को जानते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट, आप जानते रहिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। कोई तीन में से कोई एक एक परिभाषा पूछी जाएगी जो एक नंबर या आधे नंबर की होगी। जेम्स ट्रेवर का भी पूछा गया है कई बार और क्रो एंड क्रो का भी पूछा गया है। तो आइए हम तीनों को देखते हैं। परिभाषा में कोई चेंजिंग नहीं किया जा सकता है, इसमें तो थोड़ा बहुत किया जा सकता है, लेकिन परिभाषा जिन विद्वानों का जैसे है वैसे ही हम लिख सकते हैं। तो आइए देखते हैं जेम्स ड्रेवर के शब्दों में बाल विकास मनोविज्ञान की वह शाखा है जिसमें जन्म से परिपक्वता तक बाल विकास सॉरी जन्म से परिपक्वता तक विकासशील मानव का अध्ययन किया जाता है। इन्होंने क्या कहा आप समझिए इसको। बाल मनोविज्ञान, मनोविज्ञान की क्या है, एक शाखा है जिसमें जन्म से परिपक्वता तक विकासशील मानव का अध्ययन किया जाता है। इन्होंने भी वही बात कहा, इन्होंने अपने शब्दों में कहा। आइए देखते हैं दोस्तों कि बाल मनोविज्ञान क्या है। इन्होंने भी कहा वही कि मनोविज्ञान की एक शाखा है और इसमें क्या किया जाता है, इसमें व्यक्ति के क्या देखिए यहाँ से दिया गया ना, जन्म से परिपक्वता तक, इन्होंने गर्भावस्था छोड़ दिया बस, जन्म से परिपक्वता तक विकासशील मानव का अध्ययन किया जाता है। जो अग्रसर है जन्म से लेकर परिपक्वता तक क्या है, आगे ही बढ़ रहा है, चाहे अवस्थाएं हो चाहे अन्य मानसिक सांवेगिक आदि विकासीय पक्ष हो, उनका क्या किया जाता है, अध्ययन किया जाता है। किसके अंतर्गत किया जाता है? बाल विकास के अंतर्गत किया जाता है। किसके अनुसार है? देखिए रटना होगा इसको। बाल मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा है जिसमें जन्म से परिपक्वता तक विकासशील मानव का अध्ययन किया जाता है। किसके अनुसार है बच्चों? जेम्स ड्रेवर के शब्दों में। रट डालिए इसको, जेम्स ड्रेवर के शब्दों में बाल मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा है जिसमें जन्म से परिपक्वता तक विकासशील मानव का अध्ययन किया जाता है। बाल मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा है जिसमें जन्म से लेकर परिपक्वता तक विकासशील मानव का अध्ययन किया जाता है। किसने कहा? तो जेम्स ड्रेवर ने कहा। ये बात याद रखिए। फिर आइए देखते हैं डार्विन जी ने क्या कहा। डार्विन के शब्दों में इन्होंने क्या कहा, कहे वही बात है, बस थोड़ा सा हेर फेर हुआ है शब्दों का। कहा बाल विकास व्यवहारों का अध्ययन, व्यवहारों का वह विज्ञान है। इन्होंने क्या कह दिया, वही व्यवहार का विज्ञान कहा गया ना। मानव विज्ञान का पिछला वीडियो देखे होंगे आप, तो लास्ट में आपका क्या है कि मनोविज्ञान क्या है, व्यवहार का विज्ञान है। तो इन्होंने सीधे कहा मनोविज्ञान की एक शाखा है, लेकिन इन्होंने बात को घुमा दिया, कहा कि बाल विकास व्यवहारों व्यवहारों का वह विज्ञान है। तो व्यवहारों का विज्ञान वही मनोविज्ञान, व्यवहारों का वह विज्ञान है जो बालक के व्यवहारों का अध्ययन। अब इन्होंने भी कहा, उन्होंने देखिए इन्होंने जन्म से कहा ड्रेवर ने, और डार्विन ने क्या कह दिया, गर्भावस्था से मृत्यु पर्यंत तक रहता है। अब देखिए ये चीज ध्यान रखना है आपको, तुरंत याद आ जाएगा किसकी परिभाषा है। आप ये देखिएगा कि जेम्स ड्रेवर के शब्दों में जेम्स ड्रेवर ने क्या बात की है, जन्म से परिपक्वता तक, जन्म से लेकर इन्होंने साल्ट दिया है कि जन्म से यानी गर्भावस्था छोड़ दिया, और क्या कह दिया परिपक्वता तक, यानी मृत्यु तक नहीं कहा इन्होंने, सीधे परिपक्वता। अब बात करते हैं जहां पे आ जाए मृत्यु पर्यंत, यहाँ परिपक्वता आया जन्म से परिपक्वता, तो किसकी हो गई पूरी परिभाषा ना भी याद रहे, आप ट्रिक से काम लीजिए तो काम चल जाएगा आपका। जन्म से परिपक्वता किसने कहा, ड्रेवर ने। किसने कहा, जेम्स ड्रेवर ने। डार्विन ने क्या कहा, गर्भावस्था से मृत्यु पर्यंत। डार्विन ने क्या क्या कहा, गर्भावस्था से मृत्यु पर्यंत। इन्होंने व्यवहारिक मनोविज्ञान की वह शाखा कहा, और जिसके अंतर्गत क्या किया जाता है, अध्ययन किया जाता है किसका, गर्भावस्था से मृत्यु पर्यंत। लेकिन जन्म से जन्म से युवावस्था तक या प्रौढ़ा परिपक्वता अवस्था तक किसने बात की है बताइए? इन्होंने ड्रेवर ने कहा, डार्विन ने डार्विन ने गर्भावस्था से मृत्यु पर्यंत की बात की है। आइए क्रो एंड क्रो की जानते हैं। बाल मनोविज्ञान वह वैज्ञानिक अध्ययन है। इन्होंने सीधे कह दिया कि बाल मनोविज्ञान, इन्होंने कहा बाल मनोविज्ञान मनोविज्ञान की शाखा है। इन्होंने क्या कहा कि व्यवहार, बाल विकास व्यवहारों व्यवहारों का वह विकास विज्ञान है। लेकिन इन्होंने सीधे कह दिया कि बाल मनोविज्ञान वह वैज्ञानिक अध्ययन है जो व्यक्ति के विकास का अध्ययन गर्भावस्था के आरंभ, देखो यहाँ गर्भावस्था था ना, तीनों अलग है, यहाँ गर्भावस्था से मृत्यु पर्यंत सीधे बोल दिया, लेकिन इन्होंने क्या गर्भावस्था के आरंभ से किशोरावस्था के प्रारंभिक। अब देखो कुछ भी ना याद रहे तो तीन पॉइंट आपको मिलता है। यहाँ इन्होंने कहा जन्म से परिपक्वता, किसका? ड्रिवर का। और आगे डार्विन ने कहा, क्या कहा था? गर्भावस्था से मृत्यु पर्यंत, गर्भावस्था से मृत्यु पर्यंत। और यहाँ क्रो एंड क्रो ने क्या कहा? देखो बच्चों एक सरल ट्रिक है कि जहाँ जैसे हमको याद हो जाए बस वो हमारी ट्रिक होती है। फिर यहाँ देखिए क्रो एंड क्रो ने क्या कहा बच्चों, तो इन्होंने भी कहा लेकिन गर्भावस्था का, लेकिन गर्भावस्था के आरंभ से किशोरावस्था के आरंभ, एक नाम है ना किशोरावस्था, तो इनका क्या है खास? परिपक्वता, जन्म से परिपक्वता। दूसरे में डार्विन के, डार्विन का क्या है, इन्होंने कहा गर्भावस्था से मृत्यु पर्यंत। और फिर क्रो एंड क्रो ने क्या कहा, गर्भावस्था के आरंभ से किशोरावस्था के आरंभ तक। तो ये रहा आपका आज बाल विकास का अर्थ बच्चों। जैसा लगे आप कमेंट के माध्यम से हमें सूचित करिएगा। धन्यवाद।